नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे उत्तर प्रदेश के खास बुलेटिन की। बलरामपुर से बीजेपी जिला पंचायत अध्यक्ष आरती तिवारी निर्विरोध होने के बाद ब्लॉक प्रमुख पर निर्विरोध होने का दावा ठोक रहे बीजेपी के नेता पचपेड़वा ब्लॉक से जीते हैं। वहीं बीजेपी के दो प्रत्याशी ब्लॉक प्रमुख चुनाव लड़ने के लिए मैदान में ताल ठोक रहे हैं। वार्ड नंबर 28 से मंजू सिंह निर्विरोध जीती हैं। वहीं दूसरे बीजेपी नेता ब्लॉक प्रमुख प्रत्याशी मनोज तिवारी भी मैदान में ताल ठोक रहे हैं। वहीं उनके समर्थन में आकर चौरासी बीडीसी ने माला और अंग वस्त्र देकर उन्हें सम्मानित भी किया है। गाजीपुर के बीडीसी सदस्यों ने पूर्व ब्लॉक प्रमुख सत्येंद्र सिंह मसाला पर ब्लॉक प्रमुख का चुनाव प्रभावित करने का आरोप लगाया है। बीडीसी सदस्यों का आरोप है कि दबंग मसाला सिंह जबरदस्ती उन्हें एक एक लाख रुपए देकर ब्लॉक प्रमुख चुनाव में वोट देने का दबाव बना रहा है। बीडीसी सदस्यों ने दबंग मसाला सिंह पर बीडीसी सदस्यों को डराने धमकाने का भी आरोप लगाया। पीड़ित बीडीसी सदस्यों ने इस मामले में एसपी से शिकायत की है, जिसके बाद एसपी ओपी सिंह ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। कानपुर देहात में डीएम जितेंद्र प्रताप सिंह ने कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में कोविड 19 के तहत प्रशासनिक अधिकारियों और डॉक्टर से समीक्षा बैठक की। इस बैठक में डीएम जितेंद्र प्रताप सिंह ने संबंधित अधिकारियों को निर्देशित करते हुए कहा है कि गोल्डन कार्ड के बनाए जाने में प्रगति लाएं और हर एक वीएलई कम से कम 100 गोल्डन कार्ड हर रोज जरूर बनाएं। इसमें किसी प्रकार की लापरवाही नहीं होनी चाहिए। गोल्डन कार्ड बनाने के लिए सभी एसडीएम अपने अपने क्षेत्र में भ्रमण करें। उन्होंने कहा कि ज्यादा से ज्यादा लोगों का वैक्सीनेशन भी किया जाए। सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव के 48वें जन्मदिन को पार्टी कार्यकर्ताओं ने हवन पूजन कर बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया। बाबा विश्वनाथ की नगरी में सपा कार्यकर्ताओं ने हवन पूजन करके उनके जीवन में सुख, शांति, समृद्धि और लंबी आयु की प्रार्थना की। मुकुल गोयल के उत्तर प्रदेश पुलिस के डीजीपी बनने पर उनके मूल निवास स्थान शामली में भी खुशी का माहौल है। उनके परिजनों ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर इस खुशी का इजहार किया। मुकुल गोयल आजमगढ़, वाराणसी, गोरखपुर, सहारनपुर के एसएसपी रह चुके हैं तथा कानपुर, आगरा, बरेली रेंज के डीआईजी और बरेली जोन के आईजी भी रह चुके हैं। अखिलेश सरकार में वो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर के पद पर रहे थे। वर्तमान में वो भारत सरकार में एडिशनल डीजी ऑपरेशन बीएसएफ के पद पर तैनात थे। पीलीभीत में मगरमच्छों का आतंक लगातार फैला हुआ है। 20 दिन में तीसरी बार एक मासूम बच्चे को मगरमच्छ ने अपना शिकार बनाया। मासूम भैंस को नदी में पानी पिलाने के लिए गया था। सूचना की जानकारी मिलते ही वन विभाग सहित स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची। सदर कोतवाली इलाके के सीसा गांव का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। आगरा में शहीद की पत्नी और पूरा परिवार मांगे पूरी न होने के चलते धरने पर बैठा है। एडीएम सिटी, एसडीएम, क्षेत्राधिकारी समेत पुलिस और प्रशासनिक अमला शहीद के घर पहुंचा। दरअसल शहीद का पूरा परिवार धरने पर इसलिए बैठा क्योंकि शहीद के गुजर जाने के सवा दो साल बाद भी अभी तक कोई भी घोषणा पूरी नहीं की गई है, जो कि सरकार द्वारा, प्रशासन द्वारा की गई थी।
डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा ने पहले ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन किया। कोरोना की दूसरी लहर के दौरान ऑक्सीजन की किल्लत की तमाम तस्वीरें प्रदेश भर से सामने आई थी, जिसके बाद सीएम योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश के मुख्य जनपदों में ऑक्सीजन प्लांट लगाने की बात कही थी। इसी कड़ी में आगरा में आठ ऑक्सीजन प्लांट लगे हैं, जिनकी शुरुआत आज पहले प्लांट के उद्घाटन से हुई है। उत्तर प्रदेश एटीएस ने गुजरात एटीएस टीम के साथ धर्मांतरण मामले में वडोदरा के पानीगेट इलाके से एक 50 वर्षीय व्यक्ति को कथित रूप से 30 लाख रुपए फंडिंग देने के आरोप में गिरफ्तार किया है। इस्लामिक दावा सेंटर का संस्थापक उमर गौतम, जिसकी दिल्ली में बाटला हाउस में कार्यालय भी है, लोगों को इस्लाम कबूल करवाने का काम किया करता था। गौतम के साथ काम करने वाले एक और मौलवी काजी जहांगीर आलम को भी गिरफ्तार किया गया है। गुजरात एटीएस के सूत्रों ने कहा है कि उन्हें एक इनपुट मिला कि वडोदरा के रहने वाले सलाउद्दीन शेख, जो पानीगेट में अल फलाह नाम का एक धार्मिक ट्रस्ट चलाता है, उसने गौतम को पैसे दिए थे, जिसके बाद एटीएस ने उसे गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। पिछले 24 घंटों में तीन मौतों के साथ यूपी ने मार्च के पहले सप्ताह के बाद से सबसे कम कोविड 19 मौतें दर्ज की हैं। हालाँकि कोविड 19 मौतों की कुल संख्या बाईस हजार से ज्यादा पहुँच गई है। बुधवार को केवल एक सौ पैंसठ नए मामलों के साथ कुल मामले 200 से नीचे रहे, जबकि 200 से ज्यादा ठीक हुए हैं। बाईस जिलों में शून्य मामले दर्ज किए गए, वहीं नई मामले मिलाकर कुल 17 लाख से ज्यादा मामले हो गए हैं, जबकि कुल मामलों में 16 लाख से ज्यादा ठीक हो चुके हैं और अंठानवे प्रतिशत से ज्यादा रिकवरी रेट है। उत्तर प्रदेश के लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिलने के आसार हैं, क्योंकि भारतीय मौसम विभाग अनुसार गुरुवार से लगातार तीन दिनों तक बारिश की संभावना जताई गई है। गुरुवार से मौसम का मिजाज बदलने की उम्मीद है, जिससे लोगों को बढ़ती गर्मी और उमस से राहत मिल सकती है। यूपी में एक जुलाई से तीन जुलाई तक बारिश होगी। बारिश का असर पूर्वी उत्तर प्रदेश के जिलों में ज्यादा दिखाई देगा। हालाँकि राज्य के पश्चिमी हिस्से के जिलों में बारिश के लिए अभी कुछ दिन और इंतजार करना होगा। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक एक जुलाई से तीन जुलाई तक तराई और रोहिलखंड क्षेत्र में पड़ने वाले जिलों में बारिश होगी। मध्य उत्तर प्रदेश के जिलों और पड़ोसी राज्य बिहार से सटे इलाकों में बारिश होगी। लखनऊ, वाराणसी, गोरखपुर और बहराइच जैसे जिलों में अच्छी बारिश की उम्मीद है। बलिया के बांसडीह में उत्तर प्रदेश की पूर्व मंत्री अंबिका चौधरी सहित तीन लोगों के खिलाफ एक जिला पंचायत सदस्य को कथित रूप से बंधक बनाने का मामला दर्ज किया गया है, जिस पर एसएचओ सुनील लांबा ने बताया कि निवासी मंगला वर्मा की शिकायत पर अंबिका चौधरी, अमित यादव और दिनेश यादव के खिलाफ मुकदमा तो दर्ज कर लिया गया है। वहीं अपनी शिकायत में मंगला वर्मा ने कहा है कि 17 जून को अंबिका चौधरी और दो अन्य आरोपी वार्ड नंबर 10 से जिला पंचायत चुनाव जीतने वाले उनके बेटे रमेश को बंधक बनाकर ले गए। तब से रमेश का कोई पता नहीं है। एसएचओ ने आगे कहा कि मामले की जांच की जा रही है। और इसी के साथ उत्तर प्रदेश की खबरों में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।